नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आपका हमारे चैनल चार जागंदर मिस्सा में दोस्तों अगर आप अपनी लाइप में कुछ नया शीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा सावन का आखरी शोमबार स्वी लिंक पर चढ़ाएं यह एक चीज चमक जाएगा आपका भाग छपड़ फाड़ के बरसेगा पैसा दोस्तों सावन के महीने के पूरे महीने का ही अलग महत्व होता है लेकिन जब शोमबार का दिन आजाए सावन के महीने में तो फिर इस दिन सिव जी की पूजा करना बहुत ही फलदाई माना जाता है मानता है कि सोमबार का ब्रत रखने से भक्त की सभी इक्छाओं की पूरती हो जाती है और सोमबार के दिन अगर सिव लिंक पर कुछ बिसेस वस्त्वे अरपित की जाए तो भाग चमक जाता है और छपपड़ फाड के पैसा भगवान सिव जी के कृपा से बरसता है उन्हें जरूर कुछ न कुछ पूजा के निमीत्र अरपित करें उन्हें परसंद करने के लिए सिव लिंक पर जरूर कुछ न कुछ चीजे चड़ाएं तो इस बार स्त्राबण माह का ये आखरी सोमबार है 16 अगस्त 2021 जी हाँ इस बार का ये जो आखरी सोमबार पढ़ रहा है शावन वाश का ये 16 अगस्त के दिन पढ़ रहा है यानि कि तमाम जो यानि कि कुछ लोगों को दान दचना भी कर सकते हैं लेकिन चलिए बात करते हैं कि पूजा तो देखे अगर इसमें अगर आप बाहर नहीं जा सकते जिसे कि मंदिर बगारा बंध होंगे कुछ जगह पर बंध होंगे लेकिन फिर भी जो लोग गाव में रहते हैं उनके तो गाव में नहीं बंद होंगे तो अपने घर पर भी आप कर सकते हैं अब यहाँ पर भगवान सिव जी की संयुक्त रुप से पूजा करें अब जब आप स्यूजी और माता पार्वती जी के आपके घर में तश्वीर हो तो भी आप सामने में एक पात्र रख लें पूजा करें, अगर सिवलिंग है तो उसके उपर करें, सिवलिंग को हमेशा ही किसी पात्र में रखेगा सावन सोंबार की ब्रत की पूरी बिधी क्या है कैसे पूजा करेंगे तमाम बाते करेंगे सबसे पहले तो देखे सुर्योद से पहले आप उठ जाए और उसके बाद आप इश्नान बगएर करके ओम नमेशिवाय शाथी तीसरे पहर तक पूजा की जाती है ऐसा नहीं है कि सुबह से ही कर लिया बस होगे नहीं सुबह से लेकर साम तक तीसरे पहर यानि कि जो प्रदोस काल होता है उस समय तक भगवाय सिवजी की पूजा करें वैसे प्रदोस काल की पूजा सबसे ज़्यादा उत्तम मानी जाती है सिव जी की पूजा में सबसे पहले तो सिव जी को एक लोटा जल से ही अपशेक कीजेगा और चुकि मंदिर में सिव जी की मूर्ति के समझ आप पूजा कर सकते हैं ब्रत का संकल्प लेकर आप घर में भी कर सकते हैं और पूजा सभागरी में जो चीजे बहुत जरूई है वो है जल, दूद, दही, चीनी, मिश्री, घी, सहर, पंचामरत, मौली, बस्त्र, जनेव, चंदन, रोली, चावल, पुस्प, बेलपत्र, भांग, धतूरा, कमल, गट्टा और प्रसाद के रूप में पांच सुपारी ल क्योंकि सिव जी की पूजा बिना दच्छना पूरी नहीं होती है अगर इतना सब कुछ नहीं कर पाते तो कम सकम एक लोटा जल में बेल पत्र ही डाल दे और फिर सिव जी की पूजा करें सिव लिंक पर चढ़ा दें एक लोटा जल के बाद बेल पत्र चढ़ा दें सिव जी में रूई के यानि की गद्दे पर नहीं सोईएगा कोई भी ब्रत करते हैं रूई की गद्दे पर नहीं सोईएगा सिव जी के अनेक अवतार हैं अनेक अवतार से जाने जाते हैं जैसे की कपाली पिंगल जैसे कई नामें लेकिन आज हम जानते हैं कि सावन का जो सुमबार य मक्क का प्रियोग कीजेगा और दूसरा अगर आप ब्रत करते हैं तो आप फलाहार भी कर सकते हैं आप जैसे कि इस दिन फल खाईएगा और आप कद्दू खा सकते हैं हरी सब्जिया खा सकते हैं जो फल के रूप में खाई जा सकते हैं लेकिन दूसरी तरफ भागवान सीव जी को सबसे ज़्यदा प्रियव वो है बेलपत्र उनसे वो बहुत प्रसंद होते हैं मुह मांगा बरदान प्राप्त होता है छपपरफार की बरसता है पैसा सीव पुराण में एक प्रसंद आता है कि भागवान सीव जी पर अर्पित करते हैं तो बेलपत्र तोड़ने के लिए आप एक विशेश मंत्र का जाप कर सकते हैं जैसे कि ओम नमई शिवाय मंत्र अगर आप जल में कुशा डाल कर अर्पित करें सीव लिंग पर तो आपकी बीमारी समाप्त हो जाती है आपके दुख सोक समाप्त हो जाती है अगर गन्ने का रस सीव लिंग पर चढ़ा दें तो धन की प्राप्ती होती है शीग्र धन की प्राप्ती होती है और भाग चमक जाता है सहद से अरपित करें सीवलिंग पर तो अखंड शोभाग मिलता है पति का शुक मिलता है और कच्चे दूस से अब शेक करें तो पुत्र शुक की प्राप्ती होती है शक्कर से अब शेक करें या फिर सीवलिंग पर चढ़ा दें तो फिर आपकी वाड़ी अच्छी होती है शर्सों का तेल तो ना ही चढ़ाएं तो जादा चढ़ाएगा क्योंकि ये तांतर क्रियाव में यूज होता है और घी से अब शेक करें तो मनोकामना या तो शेक रपूरी होती है इसलिए घी भी आप सीवलिंग पर चढ़ा सकते है इस दिन सुर्याज्त से एक घंटे पहले और एक घंटे बात का जो समय होता है वो प्रतोस्काल होता है उसे शमय पूजा कीजेगा अब जो कि भगवान सिव संभू को मनाने के लिए नेको प्रकार की आप उपाई भी करते हैं तो भोले नाथ को सोम बार के दिन एक लोटा जल ले ले ताम एक लोटे में थोड़ा सा चावल ले थोड़ी सी मिस्त्री ले ले और सीवलिंग को जल चरहाने के बाद बेल पत्र आप चावल और मिस्त्री चरहादे सीवलिंग पर फिर देखे कैसे किस्मत आपको रातो रात अमीर बना देती है किस्मत चमक जाएगी भाग गे आपका रूठा हुआ चमक जाएगा भागवान भोले नाथ दोनों हाथों से बरसाएंगे आपके घर में धन की वारिस करेंगे धन संपदा होगा तो सोमबार के दिन अनेकों उपाई के ज़दा ज़शे कि आप इलाइची लौंग ये सारी चीज़े चाहा सकते हैं आपकी मनोकामना शिग्र पूरी होगी तो इस सावन के आखरी शोमबार के दिन ये उपाई जरूर करें इससे आपके सभी मनोकामनाओं की पूर्ती होगी गरीबों को दान करें यथा योग संबहों तो कपड़े का वस्तर का दान करें और गरीबों को भोजन खिलाएं शोम बार के दिन गरीबों को भोजन खिलाने से अनेको प्रकार के लाब होते हैं जीवन में शुक्ष विधाओं में ब्रदी होती है माता भगवती भी आपके उपर प्रसन रहती है लेकिन भागवान शम्भू को परसंद करने के लिए सीवलिंग पर आप दूद से अवशेक जरूर करें दहिशे अवशेक करें आपको अनेको प्रकार के लाव होंगे पंच्या मर्शे अवशेक करें लेकिन भूल कर भी तुलसी ना चढ़ाएं भूल कर भी आप इस दिन इन्हें यानि कि जो केतिकी का फोल ना चढ़ाएं कई प्रकार की चीज़े ऐसी होती जो ना चढ़ाएं लेकिन भांग चढ़ादे सीवलिंग पर सफेद पुश पर चढ़ादे धतूरा के फल और मदार के पुश पर चढ़ादे तो भागवान भोले ना अत्सीगर परसन होते हैं दोनों हाथों से क्रिपा बरसाते हैं छपपडफार के धन बरसता है धन की कमी जीवन में कभी नहीं होती है दोस्तों भागवान स्रीव जी की क्रिपा पाने के लिए ज्यादा ज्यादा कृपा पाने के लिए जरूर कमेंट में जय महादेव वाउश लिखें और वीडियो को लाइक करें ज्यादा ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें हर हर महादेव